आज की वीडियो में हम जानेंगे आखिर चक्रवातों के नाम कैसे रखे जाते हैं, कौन रखता है इन चक्रवातों के नाम, क्या प्रक्रिया है इन चक्रवातों के नाम रखने की। लेकिन सबसे पहले जानते हैं क्या है चक्रवात। कम वायुमंडलीय दाब के चारों ओर गर्म हवाओं की तेज आंधी को चक्रवात कहते हैं। दक्षिणी गोलार्ध में इन हवाओं को चक्रवात के नाम से जानते हैं और चक्रवात हमेशा घड़ी की सुई के चलने की दिशा में चलते हैं, जबकि उत्तरी गोलार्ध में इन गर्म हवाओं को हरिकेन या टाइफून कहा जाता है। उत्तरी गोलार्ध में चलने वाली गर्म हवा घड़ी की सुई के विपरीत दिशा में घूमती है। अब जानते हैं आखिर चक्रवात आते ही क्यों हैं। तो चक्रवात के आने के अनेक कारण हैं। गर्म क्षेत्रों के समुद्र में सूर्य की भयंकर गर्मी से हवा गर्म होकर अत्यंत कम दाब वायुदाब का क्षेत्र बना देती है। हवा गर्म होकर तेजी से ऊपर आती है और ऊपर की नमी से संतृप्त होकर संघनन से बादलों का निर्माण करती है। खाली जगह को भरने के लिए नम हवाएं भारी होकर तेजी के साथ नीचे जाकर ऊपर आती हैं। परिणाम स्वरूप ये हवाएं बहुत ही तेजी के साथ उस क्षेत्र के चारों ओर घूमकर घने बादलों का निर्माण करती हैं और बिजली कड़कने के साथ साथ मूसलाधार बारिश करती हैं। कभी-कभी तो तेज घूमती इन हवाओं के क्षेत्र का व्यास हजारों किलोमीटर में होता है। अब जानते हैं इन चक्रवातों के नाम कैसे पड़ते हैं। विश्व मौसम संगठन और United Nations Economic and Social Commission for Asia and Pacific द्वारा जारी चरणबद्ध प्रक्रियाओं के तहत किसी चक्रवात का नामकरण किया जाता है। उत्तरी भारतीय समुद्री देश बांग्लादेश, भारत, मालदीव, म्यांमार, ओमान, पाकिस्तान, श्रीलंका और थाईलैंड एक साथ मिलकर आने वाले चक्रवातों के चौंसठ नाम तय करते हैं, यानी हर देश आठ नाम तय करता है। जैसे ही चक्रवात इन आठों देशों के किसी हिस्से में पहुंचता है, सूची से अगला सुलभ नाम इस चक्रवात का रख दिया जाता है। इन आठ देशों की ओर से सुझाए गए नामों के पहले अक्षर के अनुसार उनका क्रम तय किया जाता है और उसी क्रम के अनुसार इन चक्रवाती तूफानों के नाम रखे जाते हैं। 2004 से नामकरण की ये प्रक्रिया शुरू की गई थी।